मानव तस्करी की आशंका के आधार पर लीजेंड एयरलाइंस का विमान फ्रांस में चार दिन रोका गया था। दो सौ छिहत्तर यात्रियों के साथ विमान मंगलवार को मुंबई पहुँचा था। इस मामले में लीजेंड एयरलाइंस के वकील ने कहा, निकारागुआ के लिए भुगतान करने वाले यात्री वापस नहीं लौटना चाहते थे। विमानन कंपनी के वकील ने कहा, मध्य अमेरिकी देश निकारागुआ और संयुक्त अरब अमीरात से मदद की अपील के बावजूद उन्हें निराशा हाथ लगी। संकट के समय केवल भारत ही मदद करने को तैयार हुआ। कोहरे के चलते यमुना एक्सप्रेसवे पर बड़ा हादसा हुआ है। नोएडा से आगरा की ओर जाने वाली लेन पर दयानतपुर गांव के समीप 12 वाहन एक दूसरे से टकरा गए। हादसे में कई लोग घायल हुए हैं। हादसे की वजह से एक्सप्रेसवे पर लंबा जाम लग गया। सूचना मिलने के बाद जेवर कोतवाली पुलिस टीम मौके पर पहुँची है। घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। जम्मू कश्मीर की ग्रीष्मकालीन राजधानी श्रीनगर के लावपोरा इलाके के पास श्रीनगर बारामुला राजमार्ग पर एक संदिग्ध वस्तु मिली है, जिसे सिलेंडर के अंदर भरा गया है। इसे आईईडी माना जा रहा है। सूचना मिलते ही पुलिस और सुरक्षा बलों की टीम मौके पर पहुँची। वहीं सुरक्षा को देखते हुए यातायात को रोका गया है। भारत जोड़ो यात्रा के बाद अब राहुल गांधी मणिपुर से मुंबई तक भारत न्याय यात्रा की तैयारी में हैं। आगामी 14 जनवरी से कांग्रेस पार्टी की भारत न्याय यात्रा शुरू होगी। राहुल गांधी मणिपुर से मुंबई तक जाएँगे। रिपोर्ट्स के मुताबिक कांग्रेस के इस आयोजन में पार्टी आलाकमान के अलावा प्रदेश कांग्रेस के तमाम नेता भी शिरकत करेंगे। दुबई पुलिस ने Mahadev online online betting app के दो प्रमोटरों में से एक सौरभ चंद्राकर की को नजर बंद कर लिया है। वहीं छत्तीसगढ़ की दुर्ग क्राइम ब्रांच ने महादेव बुक ऐप से जुड़े दीपक नेपाली को भिलाई से मंगलवार देर रात गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस को दीपक के लंबे समय से तलाश थी। और ऐसी डेली न्यूज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएँ।